Hello everyone, welcome back to Mathon. Percentage का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रही है। कब आया था SSC CGL TR 2 2019 में। तो चलिए देख लेते हैं ये क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं। The price of petrol increased by 19%. Sunitha intends to spend only an additional 12% on petrol. By what percentage should she reduce the quantity of petrol purchased? देखो ये एक दो तरीका होते हैं, अपन थोड़ा सा नॉर्मल तरीके से करते हैं कि प्राइस का प्राइस ऑफ petrol कितना था, पकड़ लेते 100 था। अब इतना इंक्रीज कितना हुआ सर, 19% का इंक्रीमेंट हुआ। कितना हुआ, एक काम कर लो इधर कर लेते हैं सर, 19% का इंक्रीमेंट हुआ है, 19% का इंक्रीज अभी बढ़ के कितना हो चुका है सर, 119। अब हम कितना बढ़ा सकते हैं सर, 112। ठीक है, हम कितना बढ़ा सकते हैं सर, 12% दिया हुआ है ना, हम इतना इंक्रीज कर सकते हैं, कितना सर, 112। तो कितना घटाना पड़ेगा, 119 से 112। कितना रुपए का घाटा, 7 रुपए का घाटा। किसके ऊपर, 119 के ऊपर। कितना प्रतिशत, इंटू 100 कर लो तो हिसाब आ जाएगा। देख लेते हैं सर, सात एक कम सात कितना हो रहा है, सात चार ग्यारह, सात सात उनचास, तो 17 से करेंगे तो कितना हो जाएगा सर, 17 से 100 को डिवाइड करते हैं तो छः सात बयालीस का दो कैरी फॉरवर्ड चार, छः कम छः चार दस, एक सौ दो, लगभग लगभग सिक्स परसेंट के आसपास। Option number B is the correct answer. Clear? 5 point something आएगा। क्लियर? हमने क्या किया एक बार फिर से समझ लो। इस क्वेश्चन में आप कमेंट सेक्शन में लिख देना कोई अगर डाउट रहता है तो। कैसे, देखो हमने क्या किया, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। हमें बोला गया कि आप कितना, यदि petrol का कीमत 19% बढ़ जा बढ़ गई है और sunitha petrol पर केवल 12% की अतिरिक्त खर्चा कर सकती है। देखो आप समझो एक चीज़, 100 रुपये में अगर उन्नीस नाइनटीन परसेंट इंक्रीज हो रहा है, मतलब अभी प्राइस कितना हो गया सर, 119। हम कितना खर्चा कर सकते हैं या फिर sunitha कितना खर्चा कर सकती है, 12% का इंक्रीज कर सकती है, मतलब 112 रुपये खर्चा कर सकती है। उनको क्या करना पड़ेगा, ये खर्चा होना चाहिए था petrol में, लेकिन खर्चा कितना कर रही है, 112 रुपये। कितना घटाना पड़ेगा सर, 7 रुपये का घाटा। किसके ऊपर, 119 के ऊपर। कितना प्रतिशत, इंटू 100 कर लो, खत्म कहानी, हिसाब लगा लेना। क्लियर? ओके सर, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.